गाइस अपनी C++ की लास्ट वीडियो में हमने ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming की सिर्फ थ्योरी पढ़ी थी, तो आज हम इसका प्रैक्टिकल काम करके देखेंगे कि classes क्या होती हैं, objects क्या होते हैं। तो इसके बारे में आज हम प्रैक्टिकल करेंगे। तो हम शुरू से शुरू करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि क्लास क्या होती है, उसके बाद हम देखेंगे ऑब्जेक्ट क्या होता है, फिर उसके बाद हम बात करेंगे public and private access specifier के बारे में। ठीक है, सबसे पहले ना मैं आपको एक क्लास बनाने का सिंटैक्स बता देता हूँ कि वो किस तरह से होता है। जब हमने क्लास बनानी है ना तो उसके लिए हम एक कीवर्ड डिक्लेयर करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे क्लास, क्योंकि हमने क्लास बनानी है तो हमें क्लास तो लिखना ही पड़ेगा। उसके बाद हम अपनी क्लास का नाम लिखेंगे। यहाँ पे मैंने अपनी क्लास का नाम रखा है यूज़र, आप जो भी रखना चाहें आप वो रख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद हम एक करली ब्रैकेट लगाएंगे और जहाँ पे हम करली ब्रैकेट को क्लोज करेंगे उसके बाद हमने सेमीकोलन लगाना है। ठीक है, अब ना इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि प्राइवेट क्या होता है और public क्या होता है। देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है प्राइवेट और उसके अंदर मैंने तीन वेरिएबल डिक्लेयर किए हैं, ए बी और सी। ठीक है, अब ये प्राइवेट में और public में फ़र्क क्या है? प्राइवेट में और public में ये फ़र्क है कि जो हमारा प्राइवेट डाटा टाइप है ना, उसको सिर्फ वही फंक्शन कॉल कर सकते हैं या हम इसको कह सकते हैं कि यूज़ कर सकते हैं जो फंक्शन हमने अपनी क्लास के अंदर लिखे हुए हैं, जो फंक्शन हमने हमने अपनी क्लास के अंदर डिक्लेयर किए हुए हैं या उनकी पूरी डेफिनेशन लिखी हुई है, सिर्फ वही फंक्शन इन डाटा टाइप्स को यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब देखें मैं क्या कह रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि मैंने सबसे पहले प्राइवेट डाटा टाइप बनाया, उसके बाद मैंने public डाटा टाइप बनाया, उसके बाद मैंने क्या किया, उसके बाद मैंने दो फंक्शन लिखे हैं। एक मैंने फंक्शन लिखा है सेट डाटा का, दूसरा मैंने फंक्शन लिखा है गेट डाटा का। ठीक है, अब हम ना इसमें दो काम कर सकते हैं। हम इसमें एक काम ये कर सकते हैं कि हम अगर चाहें ना तो फंक्शन सिर्फ इधर ही डिक्लेयर कर दें और उसके बाद जो उसकी डेफिनेशन है वो फंक्शन मतलब अपनी क्लास से बाहर लिख लें। या अभी यहाँ पे देखें मैंने दोनों तरह से किया है। यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने अपने फंक्शन को सिर्फ डिक्लेयर किया है और यहाँ पे मैंने फंक्शन को डिक्लेयर भी किया और उसकी डेफिनेशन भी क्लास के अंदर ही लिख दी है। सबसे पहले हम देखते हैं कि क्लास के बाहर हम फंक्शन की डेफिनेशन किस तरह से लिख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखें मैंने क्या किया, वॉइड सेट डाटा, उसके बाद मैंने उसके अंदर क्या दे दी, जो डाटा टाइप्स हमने बनाई थी इंटीजर ए बी और सी, तीनों डाटा टाइप्स मैंने उसके अंदर पास कर दी। ठीक है, उसके बाद मैंने क्या किया, मैंने इस वाले फंक्शन को सेट डाटा को मैंने हमारी क्लास के बाहर उसकी डेफिनेशन लिखी है कि ये वाला फंक्शन क्या काम करेगा। सही है, अब देखें यहाँ पे मैंने वो काम किया। यहाँ पे मैंने क्या लिखा, सबसे पहले वॉइड, क्योंकि इसने क्या करना है, इसने कोई चीज़ हमें रिटर्न तो करनी नहीं है, सिर्फ इसने क्या करना है, सेट डाटा करना, मतलब डाटा सेट करना है हमारी इन तीनों जो वेरिएबल्स हैं उसके ऊपर।
मैंने सबसे पहले लिखा वॉइड, उसके बाद मैंने क्या लिखा, मैंने लिखा हमारी क्लास का नाम यूज़र, उसके बाद मैंने दो कोलन लगाए, उसके बाद मैंने क्या लिखा सेट डाटा, मतलब यही वाला जो फंक्शन था मैंने इसी फंक्शन का नाम यहाँ पे लिखा और उसके अंदर मैंने वो वैल्यूज़ दे दी जिन वैल्यूज़ के थ्रू मैंने इन वैल्यूज़ के ऊपर, इन वैल्यूज़ के ऊपर मैंने डाटा को सेट करना है, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्या लिखा integer u one, integer u two, integer u three. अब मैंने क्या किया, मैंने ये किया कि ए को मैंने इक्वल कर दिया you one के, बी को इक्वल कर दिया you to को, you to के, सी के, सी को इक्वल कर दिया you three के, ठीक है। ये तो बात होगी हमारी कि जब हम अपने फंक्शन को क्लास के बाहर क्या करते हैं, उसकी डेफिनेशन को क्लास के बाहर लिखते हैं कि किसी फंक्शन ने क्या काम करना है। इसी तरह हम उस फंक्शन को जो है क्लास के अंदर भी डिक्लेयर कर सकते हैं और उसकी डेफिनेशन भी हम चाहें तो क्लास के अंदर ही लिख सकते हैं। अच्छा ये देखें ये किस तरह से हुआ, यहाँ पे मैंने लिखा वॉइड, उसके बाद मैंने एक फंक्शन बनाया गेट डाटा, उसके बाद मैंने उसकी रिटर्न टाइप दे दी क्या, वॉइड, ठीक है। उसके बाद मैंने उसकी डेफिनेशन लिखने के लिए क्या किया, एक करली ब्रैकेट लगाई और करली ब्रैकेट को क्लोज किया। अब मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे किया the value of A is ये, मतलब कि ये वाली मैंने लाइंस लिखी किस काम के लिए, जो हमारा डाटा है उसको आउटपुट में शो करवाने के लिए, सही है। अच्छा अब हम चलते हैं मेन की तरफ। अब हम देखेंगे कि हम एक ऑब्जेक्ट किस तरह से बनाते हैं। ऑब्जेक्ट बनाने के लिए हम पता क्या करेंगे, हम सबसे पहले लिखेंगे अपनी क्लास का नाम, उसके बाद हम उसकी एक ऑब्जेक्ट बना लेंगे, ठीक है। ये मैंने अपनी क्लास का नाम लिखा, यूज़र था मेरी क्लास का नाम, वो देखें ऊपर ये क्या है, हमारी क्लास का नाम क्या है, हमारी क्लास का नाम है यूज़र। उसका मैंने एक ऑब्जेक्ट बना लिया, उसका मैंने ऑब्जेक्ट बनाया शहमीर, ठीक है। अब मैंने क्या किया, इस ऑब्जेक्ट के थ्रू मैंने अपनी क्लास के एक फंक्शन को कॉल किया। ये देखें मैंने सेट डाटा वाले फंक्शन को कॉल किया और उसको मैंने वैल्यूज कौन सी पास की, थ्री, फाइव और सिक्स, ठीक है। मैंने उसको तीन वैल्यूज पास कर दी। अब क्या होगा, थ्री, फाइव और सिक्स कहाँ पे जाएगी, थ्री, फाइव और सिक्स जाएगी, थ्री जाएगा you one में, इसी तरह फाइव जाएगा you to में, सिक्स जाएगा you three में, और ये वैल्यूज यहाँ से इनके पास आके असाइन हो जाएंगी ए, बी और सी के पास, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या किया, उसके बाद मैंने जो हमारा दूसरा फंक्शन था गेट डाटा वाला, इसको मैंने हमारी जो ऑब्जेक्ट बनाया था ऑब्जेक्ट के थ्रू मैंने इसको कॉल कर लिया। अब ना हम इसको एक दफ़ा रन करके देखते हैं। अच्छा देखें ये अभी रन हो गया है, इसमें देखें हमें तीनों वैल्यूज़ मिल गई हैं, थ्री, फाइव और सिक्स हमें आउटपुट में मिल गया। लेकिन हमें जो था ये वाली, ये जो दो वेरिएबल थे अगले डी और ई, इनकी वैल्यू तो नहीं मिली हमें, ठीक है। यहाँ पे मैंने वो भी नहीं किया ना, इसको हम एक मिनट बी कर लेते हैं, इसको सी कर लेते हैं, इसको डी कर लेते हैं और इसको ई कर लेते हैं। अच्छा देखें अभी हमें ना यहाँ पे सी, डी और ई की वैल्यू तो नहीं मिली। तो अगर अब हमारे आप देखें यहाँ पे जो हमारे ये वाले दो डाटा टाइप है ना, डी और ई, ये दोनों कौन से हैं, ये public में है, मतलब कि हम इनको अपनी क्लास के बाहर से भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैं अभी आपको यूज़ करके दिखाऊंगा। यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे जाते हैं, उसके बाद मैंने क्या किया, मैंने हमारे ऑब्जेक्ट को यूज़ किया और मैंने उसको क्या कर दिया, डॉट ई, नहीं सॉरी, पहले हमने डी को करते हैं, डी इज इक्वल टू मैं कर देता हूँ 22, ठीक है। उसके बाद मैं कर देता हूँ, उसके बाद मैं ई को भी सेट कर देता हूँ, E is equal to 45, ठीक है। अभी देखें, अभी जब हम इसको चलाएंगे ना तो हमें इन दोनों की वैल्यूज़ भी मिल जाएंगी। देखिए 22 और 45 मिल गया। लेकिन अब आती है बात, अब आप कहेंगे कि जब हम इस तरह से इन वैल्यूज़ को सेट कर सकते थे तो हमें इस तरह से इनको पास करने की क्या ज़रूरत थी। लेकिन मैंने भी आपको बताया कि ये वाली जो वैल्यूज़ है ना, ए, बी और सी, वो है हमारी private acces के अंदर, उनको हम सिर्फ उन्हीं फंक्शन के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं जो कि हमारी क्लास के अंदर लिखे हुए हैं, ठीक है। देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। अगर मैं यहाँ पे अब ए को करूँगा ना यूज़, ए को मैं एक्सेस करने की कोशिश करूँगा तो ये देखिए हमें कौन सा एरर देगा, ये हमें एरर देगा int user a is a private within this context. मतलब कि वो कह रहा है कि आपने इसको प्राइवेट बनाया हुआ है तो आप इसको इस तरह से एक्सेस नहीं कर सकते। अगर आप इसको एक्सेस करना चाहते हैं तो आपको इसको उन्हीं फंक्शन के थ्रू एक्सेस करना पड़ेगा जो कि आपकी क्लास के अंदर डिक्लेयर है। तो इसलिए हम जो बात है हमारी कि public और प्राइवेट में क्या फ़र्क होता है, और उसके बाद हमने आज देखा कि हम क्लास किस तरह से बनाते हैं, उसके बाद हमने देखा कि हम ऑब्जेक्ट किस तरह से बनाते हैं, फिर हमने देखा कि हम जो एक फंक्शन बनाते हैं उस फंक्शन को हम अपने क्लास के अंदर भी डिक्लेयर करके डिफाइन भी कर सकते हैं, और अगर हम चाहें तो हम उसको क्लास के बाहर उसकी डेफिनेशन लिखें और क्लास के अंदर सिर्फ उसको डिक्लेयर कर दें। अगर मैं आपको ये वाला भी करके दिखाऊं, जो दूसरा फंक्शन है, अगर मैं आपको इसको भी करके दिखा दूं तो हम इसको किस तरह से करेंगे। यहाँ पे हम इसको ऐसा करते हैं, सबसे पहले ना इसकी रिटर्न टाइप लिख लेते हैं। इसकी रिटर्न टाइप है वॉइड, उसके बाद अपनी क्लास का नाम लिखते हैं, उसके बाद हम दो लगाएंगे ये वाले ऑपरेटर। उसके बाद हमने क्या करना है, अब देखें जैसे यहाँ पे मैंने इस फंक्शन को यूज़ किया था सेट डाटा को, इसी तरह से मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा इस वाले को, मतलब गेट डाटा को यूज़ करूँगा, रिटर्न टाइप उसकी, और उसके बाद यहाँ से मैं इसको कर लूँगा यहाँ तक कॉपी, ठीक है। उसके बाद हम अगर इसको यहाँ पे पेस्ट कर दें तो देखेंगे आपके अभी भी ये चल जाएगा। यहाँ पे अब हम ऐसा करते हैं कि सिर्फ इसको ना डिक्लेयर कर देते हैं, ठीक है। अभी मैंने इसको डिक्लेयर कर दिया और इसको हम यहाँ से करके यहाँ तक क्या करते हैं, कमेंट कर देते हैं। अच्छा, अभी इसको रन करके देखते हैं।
तो देखें अभी भी ये बिल्कुल उसी तरीके से चल पड़ा है। इस तरह मैं मतलब आपको ये इसलिए करके दिखाया कि मैं आपको बताना चाह रहा था कि हम जो है ना अगर चाहें तो अपने फंक्शन को सिर्फ क्लास के अंदर डिक्लेयर कर दें और जो डिफाइन करना है हम उसको क्लास के बाहर भी कर सकते हैं। तो होप सो गाइस आपको इन दोनों चीज़ बल्कि चारों चीज़ों के बारे में अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके, अल्लाह हाफिज़।